Guys welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा कि आप छेना से सिर्फ दूध से आप गुलाब जामुन कैसे बना सकते हो। मतलब अगर आप सिर्फ पनीर से भी गुलाब जामुन बनाना चाहे तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। सिर्फ पनीर से इस वीडियो में गुलाब जामुन बनाया है, बहुत ही tasty.
Hey guys, welcome back to my channel. अगर आप सभी को हमारी वीडियोस पसंद आती हैं और हलवाई वाली वीडियोस आप देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन दिया हुआ है सब्सक्राइब का, सब्सक्राइब करके बगल में जो घंटी वाला बटन है उसको भी जरूर दबा लेना ताकि आप सभी को हमारी वीडियोस डेली मिलती रहे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखते रहना।
तो पनीर के गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक कढ़ाई में दूध चाहिए। तो यहाँ पे आप चाहो तो मार्केट वाला पनीर ले सकते हो, चाहो तो आप दूध ले सकते हो, लेकिन दूध लेंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि दूध को हम अपने हिसाब से जैसे भी चाहें सॉफ्ट और टाइट के तरह से अपने हिसाब से दूध को फाड़ सकते हैं। मतलब जैसा पनीर हमें बनाना है उस तरीके से हम दूध को फाड़ सकते हैं। तो दूध को एक बार अच्छे से उबाल लेना। ये एक लीटर दूध है, एक लीटर दूध में ईजिली 200 ग्राम के करीब जो छेना है वो बन के रेडी हो जाएगा। जब दूध अच्छे से उबल जाए गैस को कर दे बंद और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देना। तब तक एक कढ़ाई में हम एक कप पानी और दो कप यहाँ पे चीनी डालेंगे। इसमें क्या करेंगे, हम चाशनी बनाएंगे गुलाब जामुन के लिए। तो चाशनी मैंने यहाँ पे थोड़ा कम बना रहा हूँ, मैंने एक ही कप चीनी डाला है क्योंकि मेरे पास चाशनी जो है वो ऑलरेडी काफ़ी सारी पड़ी होती है, पुरानी चाशनी भी होती है। आपके पास भी पुरानी चाशनी है तो आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास पुरानी चाशनी नहीं है तो आप एक कप पानी और दो कप चीनी डाल लेना, तो बिल्कुल परफेक्ट चाशनी जो है वो बन के रेडी हो जाएगी। दो कप चीनी और एक कप पानी डाल के एक बार अच्छे से उबाल लेना, बस चाशनी जो है वो बन के रेडी हो जाएगी। तो मेरे पास जो पुरानी वाली चाशनी थी वो भी मैंने इसमें डाल दिया, एक बार अच्छे से उबाल दिया। अब ये जो चाशनी है ये बिल्कुल रेडी है। मतलब इसमें कोई तार वगैरह नहीं बनाना। चाशनी जो होती है ये पतली वाली चाशनी होती है, इसमें तार नहीं बनेगा, बस हल्की सी चिपचिपी चाशनी होगी। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे जो दूध है वो थोड़ा सा ठंडा हो चुका है। अब इसको फाड़ने के लिए आप चाहो तो विनेगर ले सकते हो, चाहो तो लेमन जूस यानी कि नींबू का रस भी ले सकते हो। अब आधा कप पानी में दो तीन चम्मच हम विनेगर मिक्स करेंगे और यही जो विनेगर वाला पानी है इसे हम धीरे धीरे करके दूध में डालेंगे। मतलब दूध को थोड़ा सा ठंडा करना है, इतना नहीं कि ये फटे ही ना। मतलब जितना उबलते हुए दूध का टेम्परेचर रहता है ना, उसका टेम्परेचर हाफ हो जाना चाहिए, इतना कि आप अपना फिंगर भी इसके अंदर डाल दे तो आपका फिंगर बहुत ज़्यादा जले ना, इस इतना ठंडा करना है बस। उसके बाद धीरे धीरे करके हमें इसमें विनेगर वाला पानी डालना है और जो दूध है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से फट के रेडी हो जाएगा। अभी ठंडा करके जब दूध को फाड़ते हैं तो ये देखिए इस तरह से सॉफ्ट पनीर बनता है। अभी आप देख सकते हैं ना, कोई भी इसमें बहुत ज़्यादा बड़े बड़े दाने जैसे नहीं दिखाई दे रहे, मतलब कि जो पनीर है वो सॉफ्ट बन रहा है हमारा पनीर। तो सॉफ्ट पनीर का फ़ायदा ये होता है कि जो हमारे गुलाब जामुन है वो बहुत बढ़िया बनेंगे। ये देखिए अब दो मिनट के बाद एक कपड़े में डालना है और इसका जो पानी है वो हाथों से दबा के सभी पानी, जो सारा पानी इसके अंदर से है वो हमें निकाल देना है। अब अगर आप चाहो तो जो मार्केट वाला पनीर होता है वो भी आप ले सकते हो 200 ग्राम।
आप अगर मार्केट वाला लेते हैं तो वो क्या होता है कि वो बहुत ज़्यादा टाइट पनीर होता है और वो सॉफ्ट नहीं होता। तो उसको या तो दो तीन घंटे के लिए पानी में रख के उसके बाद कद्दूकस करके अच्छे से मैश करके मक्खन की तरह कर देना है, या फिर आप मार्केट से ही बिल्कुल सॉफ्ट वाला पनीर ले आओ, या फिर आप एक लीटर दूध से इस तरह से फाड़ सकते हो। ये देखिए जैसे मैंने अभी यहाँ पे फाड़ा, अभी ये बिल्कुल सॉफ्ट पनीर है, इसको हल्का सा ही हम मैश करेंगे तो ये बिल्कुल गुलाब जामुन बनाने के लायक बिल्कुल रेडी हो जाएगा। अभी आप मार्केट से जब लेके आएंगे ना तो उसको हथेलियों से रगड़ के अच्छे से बिल्कुल दाना जो उसके अंदर होता है, दानेदार पनीर होता है, उसको ख़त्म करना होगा। उसके बाद यहाँ देखिए बिल्कुल अच्छे से मैश करने के बाद इसमें एक चम्मच चीनी और दो चम्मच इसके अंदर हमें घी डाल देना है। 200 ग्राम पनीर के हिसाब से आप सभी को बता रहा हूँ मैं। एक घी और चीनी डालने का रीज़न ये है कि घी से क्या होगा, हमारे जो गुलाब जामुन है वो बहुत अच्छे से फूलेंगे और जो हमारे चीनी है, चीनी की वजह से बहुत जल्दी से अच्छे से ब्राउन होंगे। अभी अच्छे से मिक्स करने के बाद घी और चीनी को इसमें हल्का सा एक पिंच, जस्ट एक पिंच हमें इसके अंदर मीठा सोडा यानी कि बेकिंग सोडा डालना है। बेकिंग सोडा यहाँ पे अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो आप मत डालें। उसके बाद दो पिंच के करीब यहाँ पे आप देख सकते हैं बेकिंग पाउडर डाला है। उसके बाद थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दें। अगर आपको थोड़ा सा यहाँ पे रोज़ वाटर या फिर केवड़ा वाटर है तो डाल दें, नहीं तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दें। पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लें। अगर आपको यहाँ पे थोड़ा सा कस्टर्ड पाउडर भी डालना है फ्लेवर के लिए, आप वो भी डाल सकते हैं, या फिर आप इसके अंदर कोई भी और फ्लेवर, कोई भी फ्लेवर वाली चीज़ और डाल सकते हैं। वैसे फ्लेवर के लिए हमने यहाँ पे इलायची का पाउडर डाला है। अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमने यहाँ पे मैदा डाला है, मैदा इसको बाइंडिंग के लिए, तो 200 ग्राम पनीर है तो उसके लिए दो चम्मच डाला है। और सूजी मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून डाला है। हाफ टी स्पून सूजी इसलिए मैंने डाला है कि इसके अंदर जो पानी होगा एक्स्ट्रा, वो पानी जो मॉइस्चर है वो इसके अंदर अब्जॉर्ब हो जाएगा सूजी के अंदर, तो हमारा जो पनीर है वो इस तरह से डो जैसे बन के रेडी हो जाएगा। अब जो हमें गुलाब जामुन के छोटे छोटे पीसेस बनाने हैं, जो भी साइज़ के गुलाब जामुन आप बनाना चाहते हो वैसे आप इसके छोटे छोटे टुकड़े तोड़ लें, छोटे बड़े जो भी साइज़ के आप बनाना चाहते हैं आप तोड़ सकते हैं। यहाँ पे मैंने नॉर्मल साइज़ रखा है। और ध्यान रहे कि पनीर के जो गुलाब जामुन होते हैं वो फूलते भी ज़्यादा हैं, तो उसका हाफ साइज़ रखें जितना आप रेडी होने के बाद चाहते हैं। मतलब ये इस टाइप इतना बड़ा मैंने यहाँ पे एक पीस रखा है तो ये फूल के डबल हो जाएगा, आप इतना ध्यान रखें। तो ऐसे ही हमें सारे जो पीसेज हैं वो बना के रेडी कर लेने हैं। और साथ में आप इसके अंदर थोड़ा सा खोया भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए। तब तक ऑयल गर्म हो रहा है तब तक आपको क्या करना है, आप अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे ऐसे लाल रंग का बटन दिखाई देगा सब्सक्राइब करके, और बगल में जो घंटी है उसको भी दबा लेना ताकि आपको हमारी वीडियो आने वाली मिलती रहे।
तो चलिए अब हमारे जो ऑयल है वो बिल्कुल गर्म हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हो, लेकिन हमें ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, हल्का सा गर्म चाहिए। देखिए एक बॉल मैं यहाँ पे डाल के चेक कर रहा हूँ, ये देखिए हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं, मतलब बिल्कुल कम गर्म है। और जिस टाइम मैंने इसको डाला उस टाइम इसका जो गैस का फ्लेम है बिल्कुल मैंने लो पे कर दिया है। अभी लो पे इसलिए किया है ताकि जो हमारे गुलाब जामुन है वो नीचे से जले ना। अभी देखिए टेम्परेचर बहुत ही कम है और बहुत कम टेम्परेचर होगा तो ये बहुत अच्छे से फूलेंगे, और बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो अंदर से कच्चे हो सकते हैं, मतलब अंदर से कच्चे रह जाएंगे, ऊपर से ब्राउन हो जाएंगे। तो इसलिए कम टेम्परेचर पे डालें और कढ़ाई को थोड़ा सा ऐसे हिलाएं। जब फूल के, जब हमारे गुलाब जामुन है फूल के डबल होके ऊपर की तरफ ऐसे तैरने लग जाएँ, तब हमें क्या करना है, गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई पे करना है, सिर्फ एक मिनट के लिए, बहुत ज़्यादा नहीं। और ऐसे ही इसको चलाते रहना है लगातार। इसके बाद जब ये सारे फूल के ऊपर आ जाए तब चलाना शुरू करना है। और जब ये हल्के से ब्राउन होना स्टार्ट हो जाए, मतलब हल्का सा लाइट कलर इस तरह से इसमें आने लग जाए, तो गैस का फ्लेम वापस से लो पे कर लें और लो पे इसे करीब 10 मिनट तक हमें फ्राई करना है, जब तक कि ये बिल्कुल परफेक्टली गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ये देखिए इस तरह से ये भी कलर ठीक है, इस टाइम पे भी आप इसे निकाल के चाशनी में डाल सकते हो, लेकिन मैं इस टाइम पे डालूंगा। देखिए थोड़ा सा जब ऐसे हो जाएंगे तब इस टाइम पे बहुत ही परफेक्ट गुलाब जामुन लग रहा है देखने में, और बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि हाँ जैसे हमने मार्केट में बनाते हैं ना वैसे ही है। तो मार्केट में भी हम सेम तरीके से बनाते हैं, हम अपनी दुकान पे भी ऐसे ही बनाते हैं और आपको भी ऐसे ही दिखा रहे हैं। तो घर पे भी ऐसे ही बनता है, अगर आप घर पे बहुत आसानी से बनाएंगे तो ऐसे ही बनेगा। बाकी इसके अंदर अगर आपको थोड़ा सा टेस्ट और इंक्रीज़ करना है तो इसके अंदर आप मावा डाल सकते हो या फिर कुछ ड्राई फ्रूट वगैरह इसकी स्टफिंग इसके अंदर कर सकते हो। तो बस सभी गुलाब जामुन को चाशनी में डालने के बाद एक घंटे के लिए छोड़ देना है। उसके बाद फूल के कुछ इस तरह से हो जाएंगे। देखिए फूल चुके हैं और भी ज़्यादा फूल गए हैं, मतलब जितना पहले से फूले थे वो और भी ज़्यादा ये फूल चुके हैं। चाशनी बिल्कुल अंदर तक भर चुकी है। अगर मैं आपको काट के दिखाऊँ तो ये बीच में से बिल्कुल भी कच्चा नहीं होगा, बिल्कुल जालीदार होगा। ये देखिए बिल्कुल जाली जैसा इसके अंदर बना हुआ है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है और बिल्कुल परफेक्ट है। तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों बताना ज़रूर, और हाँ हमें Facebook पे भी फॉलो करें, वहाँ पे भी मैं दो तीन वीडियो डेली के अपलोड करता हूँ।
तो दोस्तों कैसी लगी आप सभी को वीडियो? अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगी तो जो नीचे कमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में आप मुझे बता सकते हैं कैसी लगी और कौन-कौन सी रेसिपी आगे भी बनानी है वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, तो जल्दी से जल्दी मैं अपलोड कर दूंगा। बाकी अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बगल में घंटी वाला बटन है ना उसको भी जरूर दबा लेना, ताकि आप सभी को हमारी वीडियोस मिलती रहे और आगे भी मैं अपलोड करता रहूंगा video. Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।